Hi beautiful angels, welcome to the divine family. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं फिर से ले आई हूँ आप लोगों के लिए एक नई सैंड रीडिंग। आज की सैंड रीडिंग होने वाली है pure sand reading, I think so. <laughs> जैसे मुझे मैसेज मिल रहा है, अगर और कुछ नहीं you know tool use करने का या कार्ड्स यूज़ करने का मैसेज मिला लेटर ऑन। तो आज की सैंड रीडिंग का टॉपिक होने वाला है कि तीन कौन सी खुशखबरियाँ आपको मिलके रहेंगी इसी महीने में। ठीक है, ये जब भी आप देख रहे हो timeless रीडिंग है, ये अगले तीस दिन के लिए भी हो सकती है या इसी महीने में नेक्स्ट जितने भी दिन रह गए हैं इस महीने के उसके लिए भी हो सकती है। तो यहाँ पर कोई तीन बड़ी खुशखबरियाँ हैं जो आना चाहते हैं, ठीक है, वो मैसेजेस हम लोग रिसीव करेंगे यहाँ पर, या और भी जो भी मैसेजेस होंगे यहाँ पर वो रिसीव करने की कोशिश करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की सैंड रीडिंग को। अगेन ये जनरल कलेक्टिव रीडिंग होती है, तो हो सकता है आपके साथ रेजोनेट करे, हो सकता है ना करे। आप मेरे व्हाट्सएप फ्री स्पिरिचुअल ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हम लोग रोज़ वहाँ कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ करते रहते हैं। और साथ में आप अगर अपॉइंटमेंट बुक करवाना चाहते हैं पर्सनल रीडिंग के लिए तो आप मेरी टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं, ये नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएँगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग को। कौन सी वो तीन खुशखबरी हैं, पहले देख लेते हैं राइट now की एनर्जी क्या है। राइट now की एनर्जी काफ़ी आपकी क्लैरिटी वाली है, काफ़ी एंथुसियाज्म है आप में, बड़े पॉजिटिव वे से आप आगे बढ़ रहे हो, एक्शन ले रहे हो, पीस में हो, काम हो, मुझे यहाँ पर कोई स्ट्रेस नहीं महसूस हो रहा, let go कर पा रहे हो, सरेंडर कर पा रहे हो चीज़ों को, इसलिए काफ़ी सारी क्लैरिटी भी आ रही है। अपने ऊपर बहुत अच्छे से काम कर रहे हो, जो भी आपको करने की ज़रूरत है स्पिरिचुअली वो आप डेफिनेटली कर पा रहे हो। जिस भी तरह से आप जो स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस करते हो तो उसके लिए समय निकाल पा रहे हो। कहीं ना कहीं अबंडेंट एनर्जी में है वो मुझे लग रहा है यहाँ पर। जो भी है उसके साथ सेटिस्फाई हो आप राइट now की प्रेजेंट सिचुएशन में। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर है कि क्लैरिटी आपको मिल रही है और साथ में आप पीस में हो, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ताकि आप सोच समझ के जहाँ पर भी एक्शन लेने की ज़रूरत है वहाँ पर आप एक्शन लेते रहिए अपने फ्यूचर के लिए, और इंस्पायर्ड भी हो आप कुछ ना कुछ करने के लिए। तो देख लेते हैं यहाँ पर कौन सी तीन खुशखबरियाँ हैं जो आने वाली हैं।
सबसे पहली गुड न्यूज़ यहाँ पे आप बेहद खुश रहने वाले हो, ठीक है। ये खुश आपकी अवेकनिंग की हो सकती है, कुंडलिनी अवेकनिंग हो रही है, आप बहुत ज़्यादा एनर्जी, बहुत ज़्यादा हाई एनर्जी फील कर रहे हो, हाई वाइब्रेशन में हो, आप असेंशन से गुजर रहे हो, असेंशन हो रही है आपकी, या फिर आप ट्रांसफॉर्मेशन एनर्जी में हो, सब कुछ, या फिर चीज़ें आपके अकॉर्डिंग हो रही हैं, या कोई गुड न्यूज़ आ रही है आपकी तरफ। यहाँ पर बहुत ज़्यादा हैप्पी एनर्जी है यहाँ पर, तो वो किसी भी वजह से हो सकती है, आपके किसी फैमिली मेम्बर के की वजह से भी हो सकती है जिसके बारे में आप कंसर्न हो, वहाँ से कोई खुशखबरी मिल गई आपको, अपने बारे में कोई गुड न्यूज़ मिल गई, कुछ भी ऐसा जो आपको खुश रखे, तो ये खुशी है। आपको डिवाइन लव से कनेक्ट हो पा रहे हो, आप किसी भी तरह के स्ट्रेस और चैलेंज को जगह नहीं दे रहे हो, वो भी एक तरह की खुशखबरी है, क्योंकि इस वजह से आप पूरी तरह से हाई वाइब्रेशन में हो, क्योंकि आप स्ट्रेस या चैलेंज को जगह नहीं देते हो, उसके ऊपर फोकस नहीं करते हो, जल्दी से सोल्यूशन ढूंढते हो और जल्दी से आ, <laughs> वो लेट गो कर पाते हो, ठीक है। पास्ट को काफ़ी ज़्यादा लेट गो कर दिया है आपने, करंट सिचुएशन में जो आपकी चैलेंजेस हैं उसके लिए आप सरेंडर कर चुके हो। तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं, ऐसा नहीं है कि चैलेंजेस ख़त्म हो जाते हैं, बात यह है यहाँ पर कि उसके सोल्यूशन पे और उसको हावी नहीं होने दे रहे अपने ऊपर, ठीक है। ये बहुत अच्छी बात है। उसके सोल्यूशन ढूंढने चले जाते हो, फिर क्लैरिटी भी आपको मिल जाती है और जो चैलेंजेस हैं उनको अपने ऊपर हावी नहीं होने देते हो, जिस वजह से भी आप बड़ी हैप्पी और बैलेंस्ड एनर्जी में हो राइट नाउ. मुझे आपकी शिव शक्ति भी बैलेंस होती नज़र आ रही है, जिस वजह से आप काफ़ी सारे एक्शन ले पा रहे हो, एकम्प्लिश कर पा रहे हो, न्यू बिगिनिंग्स कर पा रहे हो, इसलिए भी आप हैप्पी और कंटेंट फील कर पा रहे हो, ब्लिस की एनर्जी में हो, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी किसी न किसी रीज़न से आपको मैंने बाकी भी बता दी कि गुड न्यूज़ आपको अपने लिए, दूसरों के लिए, दूसरों की वजह से, दूसरों के बारे में मिल सकती है, ठीक है। तो कुछ एक्सटर्नली भी हो रहा है, इंटरनली भी हो रहा है, ये किसी न किसी वजह से ज़रूर हो रहा है कि आप हैप्पी रह पा हैप्पी रह पा रहे हो, खुश रह पा रहे हो, जॉयफुल एनर्जी में हो, ठीक है। और देख लेते हैं यहाँ पे और क्या गुड न्यूज़ है। आप सून किसी न किसी तरह की क्रिएटिव प्रोजेक्ट पे भी काम करने वाले हो। देखो मैं थ्री गुड न्यूज़ से कहीं ज़्यादा गुड न्यूज़ दूंगी, <laughs> ठीक है, लेकिन आपको अपने हिसाब से उनको रिसीव करना है जो भी आपके साथ रेजोनेट हो। तो जो मुझे मैसेज मिलता रहेगा मैं आपको देती रहूँगी, <laughs> ठीक है। तो यहाँ पर आपको किसी क्रिएटिव प्रोजेक्ट पे काम करने की मौका मिल सकता है या आपको कोई अपॉर्चुनिटी आपकी तरफ आ सकती है। ये आपके फाइनेंसेस से रिलेटेड, मनी से रिलेटेड हो सकती है, कोई अपॉर्चुनिटी आपकी तरफ आ रही है या आप कुछ ऐसा स्टार्ट करने की सोच रहे हो, ठीक है। और ये सीखने से भी रिलेटेड हो सकता है कि आप कुछ सीख रहे हो, ठीक है, वो आपको खुशी दे रहा कुछ सीखना, नॉलेज, कोई विजडम, ठीक है, टैरो सीखना, कुछ भी ऐसा सीखना आपको खुशी दे रहा है, ठीक है, वो भी बहुत भरपूर खुशी होती है, वो बहुत प्यारी सी खुशी होती है जब आप कुछ नया सीखते हो, नया करते हो अपनी लाइफ में, चाहे आप किसी भी एज में हो, तो एक पैशन जागता है और आपको बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई करता है। या फिर ये खुशी जो है ना, आप कोई आ, काम बहुत देर से करना चाह रहे थे, फाइनली आपको उसको एग्जीक्यूट कर पाओगे यहाँ पर, फाइनली उसके लिए एक्शन ले पाओगे। अगर रुका हुआ था कोई आपका काम, कोई प्रोजेक्ट, किसी तरह की न्यू बिगनिंग, ठीक है, रुकी हुई थी। इवन सम टाइम क्या होता है कि हम लोग वर्कशॉप में भी इनरोल कर लेते हैं, लेकिन वहाँ पे काम नहीं कर पाते हैं, ठीक है, किसी न किसी वजह से। तो फिर जब हम लोगों को मौका मिलता तो हम लोग वो काम, तो उसका मतलब ये है कि रुका हुआ था वो कोई काम, ऐसा लर्निंग से भी रिलेटेड हो सकता है, आपकी पर्सनल लाइफ, अपनी करियर लाइफ, अपनी फैमिली लाइफ से भी रिलेटेड हो सकता है। ये किसी भी लाइफ के हिस्से से हो सकता है जिसमें आप अब आप आगे बढ़ पाओगे, ग्रो कर पाओगे, एक्शन ले पाओगे। जहाँ पर भी आप एफर्ट्स जो करना चाह रहे थे, फाइनली वो आप एफर्ट्स लगा पाओगे, वहाँ पे कर पाओगे, ठीक है। तो ये आपकी एक्शन है, ये आपकी सेकंड खुशखबरी है जो हाँ एक्शन से रिलेटेड हो सकती है, किसी न किसी तरह के एक्शन से रिलेटेड होती हो सकती है, जो कि ना एक्शन लेने की वजह से रुका हुआ था कोई काम, ठीक है। तो ऐसे कर लेते हैं इसको। और थर्ड खुशखबरी देख लेते हैं यहाँ पर। फाइनेंशियली आपके लिए बेटर अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, फाइनेंसेस आपके इम्प्रूव होते हुए आपको नज़र आएंगे, ठीक है। स्पेशली जिन्होंने पास्ट में एफर्ट्स डाली हैं किसी एरिया में, बहुत सारा काम किया है, एफर्ट्स डाली हैं, ठीक है, हार्ड वर्क किया है, बहुत सारी एफर्ट्स ऑलरेडी आप इन्वेस्ट कर चुके हो, वहाँ पर आपको काफ़ी सारे फाइनेंसेस आपके इम्प्रूव होते दिखेंगे। अगर किसी भी तरह के ब्लॉकेजेस क्रिएट हो गए थे या आपको कुछ लेसन सीखने ज़रूरी थे या किसी तरह से आपने अपनी खुद एक्शन नहीं ले पा रहे थे, दूसरों को पावर दी हुई थी या दूसरे किसी तरह की एनर्जीज़ को आपको भेज रहे थे जिस वजह से आपकी ये गड़बड़ हो रही थी फाइनेंसेस को लेकर, तो ये कुछ भी हो सकता है, किसी भी रीज़न से जो है गड़बड़ हो रही थी, इम्बैलेंस हो रहा था, तो यहाँ पर चीज़ें बैलेंस में आएंगी, आपको फ्लो नज़र आएगा, आपको अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आएंगी और इम्प्रूवमेंट नज़र आएगी कहीं ना कहीं फाइनेंसेस में, ठीक है। अगर तो वो चल रहा है स्टेबल, ठीक है ना, वो वो ठीक है, लेकिन यहाँ पर मैं कुछ डिफरेंट तरह से बात कर रही हूँ कि आपके काम थे लेकिन वो उतना जितना आप डिज़र्व करते हो या एफर्ट्स डाल रहे हो तो उतना आपको मिल नहीं पा रहा था। तो कहीं ना कहीं जो है बैलेंस नहीं था, हारमोनी नहीं थी उतनी, जितनी एफर्ट डाल रहे थे उतना नहीं मिल रहा था आपको। तो यहाँ पर उसमें बैलेंस आता हुआ नज़र आ रहा है आपकी फाइनेंसेस में, आपकी प्रोग्रेस में, ठीक है। ग्रोथ, प्रोग्रेस जो भी आप चाहते थे अपने अकॉर्डिंग टू आपकी एफर्ट्स, जितनी आपने एफर्ट्स डाली हैं, ठीक है, वो आपको देखने को यहाँ पर मिलेंगी। तो ये आपकी थर्ड खुशखबरी होगी। देखो मैंने आपको तीन खुशखबरियाँ बता दी हैं और अब हो सकता है ये तीनों के तीनों आपके साथ रेजोनेट करें या एक या दो इसमें से करें रेजोनेट, तो उस हिसाब से आप इनको रिसीव कर सकते हो, क्लेम कर सकते हो। और मैं और भी यहाँ पर निकालने वाली हूँ खुशखबरियाँ आपके लिए, ठीक है, जो भी मैसेजेस यहाँ पर निकलेंगे। अगर किसी कोई किसी तरह का पैटर्न था जो आपको रिपीट करी जा रहे थे, रिपीट किए जा रहे थे, हो सकता है कि ये आपके हाथ में ही नहीं था उस पैटर्न या साइकिल में से निकलना, या कोई और आपको कंट्रोल किए हुआ था। कई बार होता है ना कि आप एग्जिट करना चाहते हो किसी जॉब से, ठीक है, छोड़ना चाहते हो, लेकिन और बहुत सारी सिचुएशन आके खड़ी हो जाती हैं। आप कैसे सर्वाइव करोगे, आपको मनी चाहिए, आपको रेंट पे करना है, ये करना है, वो करना है, और साथ में कई बार बॉस भी बॉस ही होता है <laughs> कि वो आपको क्विट नहीं करने देता है। तो ये ऐसे बहुत सारी सिचुएशंस ऐसे क्रिएट हो जाती हैं कि जो आप करना चाह रहे होते हो ना, किसी साइकिल से बाहर निकलना, तो वो पॉसिबल हो नहीं पा रहा होता है जब तक डिवाइन आपको हेल्प ना करें या डिवाइन हेल्प ना आपको मिले। तो कुछ इस तरह की आपको डिवाइन हेल्प मिल सकती है यहाँ पर। तो जिस वजह से मैंने ये आपको जो ये वाला एग्जाम्पल दिया एक, इस तरह के बहुत सारी आपकी लाइफ के एग्जाम्पल या पैटर्न्स हो सकते हैं जिनकी आपको अपने अपनी लाइफ के अनुसार देखना है, ठीक है। तो किसी पैटर्न में से आप अब एग्जिट कर पाओगे, निकल पाओगे उस पैटर्न से जो रिपीट कर पा रहे थे, छोड़ना चाहते थे लेकिन छोड़ नहीं पा रहे थे, ठीक है। तो वो आपके लिए खुशखबरी होगी क्योंकि आप निकलना चाह रहे थे वहाँ से। और ये भी होता है कि काफ़ी देर से आप कोशिश कर रहे थे, हो सकता है कि आपको दूसरी जॉब मिल गई तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल गई कि आपको मौका मिल गया कि आप छोड़ पाओ अब, क्योंकि दूसरी जॉब तो है ही है अब स्टार्ट करने के लिए और मनी के लिए, ठीक है। तो कुछ इस तरह का हो जाना, तो यहाँ पर आ, ये पॉसिबल है। और देख लेते हैं यहाँ पर और कौन सी गुड न्यूज़ है। यहाँ पर आपके बच्चे बेटर परफॉर्म कर पाएंगे, उनको देखोगे आप, उनके चेंजेस देखोगे उनमें, उनकी लाइफ में, ठीक है। ये किसी भी रीज़न से हो सकते हैं, या चाहे आप उनकी शादी को लेकर, उनकी जॉब्स को लेकर, उनकी पढ़ाई को लेकर, उनके इवन फोकस को लेकर आप वो थे, ठीक है, या वो खुद की लाइफ में किसी न किसी रूप से बैलेंस्ड वे में नहीं चल पा रहे थे, तो ये काफ़ी सारी चीज़ें हो सकती हैं। अगेन आप देख पाओगे कि उनकी लाइफ भी धीरे धीरे सेटल हो रही है, बैलेंस आ रहा है, इम्प्रूव हो रही है, ठीक है।
तो ये भी आपको एक खुशखबरी देने वाली है। जैसे मैंने पहले भी बोला कि आपके फैमिली मेंबर्स के भी किसी के बारे में हो सकती हैं तो वही मुझे यहाँ पे लग रहा है कि कोई इस तरह की भी बात आपको खुशी दे सकती है, ठीक है? और क्योंकि बच्चों के लिए तो हम लोग होते ही हैं कंसर्न राइट कि वो भी अपनी लाइफ को बैलेंस रूप में जिए। और देख लेते हैं यहाँ पर। मुझे दोबारा से ये मैसेज याद करवाया जा रहा है, किसी की शादी का मैसेज आया किसी के कमेंट सेक्शन में मैसेज आया हुआ था कि आप बच्चों की शादी के बारे में भी बात करें। तो यहाँ पर मुझे वो जोड़ा जा रहा है तो कहीं ना कहीं ये पर्सनल मैसेज हो सकता है उनके लिए, क्योंकि मुझे याद करवाया जा रहा है राइट now कि आपके बच्चों की अगर शादी के बारे में कंसर्न है तो आपको दो तीन महीने में उसमें कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटी आती हुई दिखेगी। डेफिनेटली कहीं ना कहीं ये आपको बिगिनिंग हो सकती है यहाँ पर, ठीक है? कि शादी की बात चल पड़े, ठीक है ना? कोई ना कोई आपको पसंद आ जाए या इंगेजमेंट या कुछ ना कुछ ऐसा फ़ंक्शन भी हो सकता है अगले दो तीन महीनों में, ठीक है? तो ये यहाँ पर उनके लिए हो सकता है मैसेज या बाकियों के लिए भी हो सकता है जो कंसर्न है यहाँ पर बच्चों की शादी के लिए। और देख लेते हैं यहाँ पर। किसी तरह के यहाँ पे मैसेजेस हैं, मैसेजेस आ रहे हैं आपकी तरफ़ बहुत सारे। आप रीडिंग्स देख रहे हो वहाँ से हो सकते हैं, इस रीडिंग से हो सकते हैं, किसी तरह का कम्युनिकेशन हो सकता है जो बहुत सारी आपको क्लैरिटी लेके आ रहा है कि आपकी लाइफ में क्या होने वाला है, ठीक है। इस रीडिंग से भी मिल सकता है, किसी और की रीडिंग से भी मिल सकता है आपको। तो ये मैसेजेस भी आपको खुश करेंगे कि फाइनली ये आपका किसी विश या मैनिफेस्टेशन से भी रिलेटेड हो सकता है, इसलिए ये मैसेज आपको खुश करने वाला है, क्योंकि फाइनली आपको पता लगेगा अगर अगले महीने मेरे ये होने वाला है, अगले हफ्ते ये हो जाएगा। तो कुछ इस तरह की चीज़ें आपको मैसेजेस रिसीव हो सकते हैं जो आपको बेहद खुश करें। तो ये भी एक तरह की आपकी खुशखबरी होगी कि खुशखबरियाँ आपको मिल रही हैं, <laughs> ठीक है। यहाँ पर किसी को भरपूर मात्रा में साइन नंबर्स नज़र आए, एंजल्स नंबर नज़र आ रहे हैं बहुत ज़्यादा, तो आपकी अवेकनिंग होने वाली है। आप फाइनल स्टेज पर हो अवेकनिंग के, जहाँ पर ये मैसेज कल परसों भी किसी वीडियो में आया था, तो आपको आपके गिफ्ट्स ओपन होने वाले हैं। आपको eleven eleven, one one one, two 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 सारे नंबर्स कहीं ना कहीं नज़र आ रहे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा बार नज़र आ रहे हैं आपको, ठीक है। तो ये आपकी अवेकनिंग का साइन है कि आपकी अवेकनिंग हो रही है। आप और कौन से साइन और सिम्टम्स होते हैं वो यूट्यूब पर जाके आप देख सकते हो, फाइंड कर सकते हो, रिसर्च कर सकते हो, ठीक है। आपको और इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी।
यहाँ पर एक और खुशी का मौका आने वाला है कि आप किसी ट्रिप पर घूमने जा सकते हो। कोई ट्रिप का आपको मौका मिल रहा है, आपने हो सकता है कि ऑलरेडी प्लान किया है इस गर्मियों के लिए, या फिर आप सून करने वाले हो। तो डेफिनेटली कोई ट्रिप है जो आपको बहुत खुशी देगा क्योंकि आप काफ़ी इंजॉय करके आओगे। तो इस समय में हिली एरिया पे जाना या ऐसे एरिया में जाना जहाँ पर आपको बहुत अच्छा फील हो, ठीक है ना? <laughs> जहाँ के पे टेम्परेचर इतना हाई ना हो जहाँ पर, ठीक है? तो वो आपको बेहद खुशी देने वाला है ये, क्योंकि फ़न टाइम होगा बच्चों के साथ, फैमिली के साथ अच्छा समय बिताओगे आप, ठीक है? और हो सकता है कि बहुत देर बाद ये आपको मौका मिल रहा है, इस वजह से भी हो सकता है, या आपकी मनपसंद जगह पर जाने को आपको मौका मिल रहा है, ये इस वजह से भी हो सकता है, ठीक है ना? किसी न किसी रीज़न से आपको ये खुशी जो है बहुत मिलने वाली है इस ट्रिप की वजह से। बहुत सारी कन्फ्यूजन्स थी आपको, ठीक है, चीज़ों को लेकर हो सकती है, कामों को लेकर हो सकती है, अपनी न्यू बिगनिंग्स को लेकर हो सकती है, अपने गिफ्ट्स को, चॉइसेस को लेकर हो सकती है, जैसे यहाँ पर सेवन कप बन गए हैं, ठीक है, कुछ ऐसा लग रहा है, लेकिन आप इस कन्फ्यूजन में से बाहर निकलोगे, ठीक है। तो किस रास्ते पर जाना है, क्या काम करना है, क्या आपको चूज़ करना चाहिए, कौन से कप के साथ काम करना चाहिए, आगे कैसे बढ़ना चाहिए, हाउ, वाई, जो भी आपके क्वेश्चंस थे, ठीक है, उनका आपको आंसर मिल सकता है, यहाँ पर सोल्यूशन मिल सकता है, ठीक है, क्लैरिटी मिल सकती है, और ये चीज़ भी आपको खुशी देने वाली है यहाँ पर, ठीक है। और देख लेते हैं और कौन सी गुड न्यूज़ आप तक पहुँचने वाली है। कोई यहाँ पर बहुत पॉपुलर होने वाला है, <laughs> ठीक है, अपनी फ्रेंड्स में, फ्रेंड सर्कल में, फैमिली में, स्कूल में, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में, ऑनलाइन, सोशल मीडिया पर, तो कुछ ऐसी गुड न्यूज़ भी है किसी के लिए यहाँ पर। और देख लेते हैं यहाँ पर बहुत सारा काम आने वाला है आपकी तरफ, ठीक है। अगर आपका खुद का काम है, ठीक है, आप बॉस हो, <laughs> ठीक है, और किसी तरह की सर्विसेज को प्रोवाइड करते हो, तो बहुत सारे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपकी तरफ आने वाली हैं, ठीक है। तो ये हम लोगों ने वैसे भी बिग गुड न्यूज़ में भी बात की है, थर्ड गुड न्यूज़ में, कि फाइनेंशियल किसी तरह की अपॉर्चुनिटीज़ डेफिनेटली आपकी तरफ आ रही हैं। और देख लेते हैं और क्या गुड न्यूज़ है आपके लिए।
<laughs> बहुत स्पेसिफिक से मैसेज मिल रहे हैं यहाँ पर। आपके नेल आपके आपके हेयर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो करने वाली है, बहुत ज़्यादा हेल्दी और अच्छी होने वाली है यहाँ पर। um, ये मुझे ऐसा लग रहा है कि किसी तरह के uh, कुछ अगर सिचुएशन या पीरियड आपका चल रहा था, ठीक है तो मुझे इतना ज़्यादा नहीं पता एस्ट्रोलॉजी के बारे में, मुझे बस सिर्फ बेसिक्स आते हैं। तो तो किसी तरह का वो पीरियड ख़त्म हो रहा है जिसके लिए ये मैसेज है, ठीक है। तो ओवरऑल कहीं ना कहीं आप निखार देखोगे अपनी लाइफ में, ठीक है, निखरते हुए देखोगे अपनी लाइफ को हर जगह पर। तो ये बड़ा स्पेसिफिक सा मैसेज है। और देख लेते हैं यहाँ पर, सॉरी, अचानक से आपके आपका म्यूज़िक में इंटरेस्ट बढ़ने वाला है, ठीक है। तो या फिर आप किसी तरह के स्पेसिफिक म्यूज़िक आप सुनोगे, वो बहुत ज़्यादा आपके लिए सूदिंग हो सकता है और आपको एकदम से अच्छा लगने लग जाए। तो कुछ किसी भी तरह के ये जो आपकी वाइब्रेशन चेंज हो रही है, हाई वाइब्रेशन में जा रहे हो, उस वजह से क्या होगा कि आप काफ़ी सारे इंटरेस्ट आपके चेंज हो रहे हैं, ठीक है, या तो ऐड ऑन हो रहे हैं या फिर आप जो चेंज हो रहे हैं, जो पहले पसंद करते थे अब उसको छोड़कर आप कुछ और पसंद करने लग गए हो। तो कुछ इस तरह की भी चेंजेस आ सकती हैं, कुछ फूड को लेकर हो सकती हैं चेंजेस, हेल्दी डाइट की तरफ जाओगे आप। तो ये छोटी छोटी चेंजेस जो आपके ओवरऑल हेल्थ को भी इम्प्रूव करने वाली हैं और आपके जो मूड को भी चेंज करने वाली हैं। ऑब्वियसली जब हम लोग जो है सपोज़ फूड में चेंज करते हैं, ज़्यादा हेल्दी खाना शुरू कर देते हैं, तो क्या होता है कि वाइब्रेशन आपकी नेचुरल हाई रहती है और हेल्थ भी बेटर होने लग जाती है, क्योंकि हम लोग फास्ट फूड नहीं खा रहे हैं। फास्ट फूड ज़्यादा साल्टी, ज़्यादा मीठे वाले फूड जो हैं आपके मूड को भी वो करते हैं, <laughs> ठीक है, मूड ही करते हैं। <laughs> तो कुछ इस तरह की भी चेंजेस हैं जो आपके एक्शन के ऊपर भी निर्भर करती हैं कि अगर आप आपको इंट्यूटिवली लग रहा है या ऐसा लग रहा है कि आपको कुछ चेंजेस लाने की ज़रूरत है, और अगर आप सच में अपनी इंट्यूशन को सुनकर एक्शन लेते हो तो आपको डेफिनेटली काफ़ी हिस्सों में आपके लाइफ में इम्प्रूवमेंट नज़र आएगी। आपकी मेंटल हेल्थ बेटर होने वाली है, ये भी आपके लिए खुशी होगी, ठीक है। अब ज़्यादा पीस में जाते हो, थॉट्स को कंट्रोल कर पाते हो, कैंसिल कर पाते हो, कनेक्ट नहीं करते हो, ज़्यादा पास्ट में नहीं रहते, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। पीस में रहना, शायद पहले आप अकेले में रहना इतना ज़्यादा पसंद नहीं करते थे, लेकिन अब आपको अकेले में जब समय मिलता है तो आप उसका फ़ायदा उठाते हो। चाहे आप वो स्पिरिचुअली प्रैक्टिसेस कर रहे हो, अपने आप को ग्रो कर रहे हो, स्पिरिचुअली ग्रो कर रहे हो, कुछ सीख रहे हो, पैशन को फॉलो कर रहे हो, या फिर सिर्फ अपनी हीलिंग और relax, self love, self care कर रहे हो, ठीक है। किसी ना किसी तरह से बहुत अच्छे से आप इस समय को यूटिलाइज कर रहे हो, तो ये आपकी ही, ये आपकी खुशी का हिस्सा बनने वाला है, ठीक है। ये ऐड ऑन करेगा आपकी खुशी में। आने वाली कुछ दिनों में बहुत सारी डीप आपकी क्लिनजिंग और हीलिंग भी होती हुई नज़र आ रही है, ठीक है। तो ये हर लेवल पे आपकी हो सकती है, हर लेवल पे डीप क्लिनजिंग हीलिंग हो रही है, जिस वजह से ये काफ़ी कुछ आपके चेंजेस आ रही हैं, ट्रांसफॉर्मेशन हो रही हैं आपकी लाइफ में। और शायद ये सारी ही चीज़ें मिलाकर आपकी जो मैंने बिगनिंग में सबसे पहली खुशी दी थी, खुशखबरी आपको दी थी कि आप खुश रहने वाले हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें इम्प्रूव हो रही हैं आपकी लाइफ में, ट्रांसफॉर्मेशन चल रही है। इनको अपनाइए, ठीक है। तो जो आ रही है खुशियाँ, चेंजेस, ट्रांसफॉर्मेशन, बदलाव, उनको अपनाइए, क्योंकि ये आपके अच्छे के लिए हैं, आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए हैं। यहाँ पर आपके आसपास लोग जो होंगे उनके स्वभाव में भी आप चेंज देखोगे। कहीं ना कहीं आपकी ट्रांसफॉर्मेशन उनके में, आपकी ट्रांसफॉर्मेशन ने उनको भी ट्रिगर किया है। आप देखोगे कि जो लोग पहले आपसे बात नहीं करते थे, अच्छे से सपोर्ट नहीं करते थे आपको, वो अचानक से आपको सपोर्ट करने लगे हैं। तो ये भी आपके लिए खुशी का रीज़न होगा, आपकी खुशी का, कि आप देखोगे कि अचानक से इनको क्या हो गया, ठीक है ना। तो ये कोई भी हो सकता है आपके फ्रेंड सर्कल में, रिलेटिव्स, पेरेंट्स, ब्रदर सिस्टर, कोई भी, ठीक है। तो अचानक से उनकी तरफ से सपोर्ट आ मिलना शुरू हो जाएगा आपको, ठीक है। तो ये यहाँ पर मुझे मैसेज मिल रहा है क्योंकि ये डिवाइन प्लान है। <laughs> तो डिवाइन ने ये खेल रचा, ठीक है। पहले आपको हर्मिट में भेजा, पहले आपको काफ़ी सारे पेनफुल पीरियड्स में से गुजरना पड़ा, फिर आपने अपने आप को जाना, ईश्वर को जाना, ईश्वर के साथ कनेक्ट किया, अपने ऊपर काम किया। तो ये सारा जो है एक ईश्वर का रचा हुआ पूरी तरह खेल है, ठीक है। अब जहाँ पर आपने पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म हो गए हो, तो वापस से आपको, जैसे मेरी आगे भी रीडिंग में निकला है बहुत बार, कि जो जो आपने खोया इस जर्नी पर वो वापस से आपको मिल रहा है, मिलना शुरू हो रहा है। तो इसी वजह से ये खुशी है जो आपने इवन कई खुशियाँ मांगी भी नहीं थी, लेकिन अचानक से आप वो देखने लगोगे कि अपनी लाइफ में आ रही हैं, क्योंकि ईश्वर जो है वो खुश हैं और आपको वो वापस लौटाना चाहते हैं आपको किसी न किसी रूप में, ठीक है? क्योंकि आपने अपने बड़ी प्योरिटी के साथ, सच्चाई के साथ अपने ऊपर काम किया है। किसी तरह के बिग चैलेंजेस जो लाइफ में आपके अभी फेस कर रहे हो आप, ठीक है, उनके सोल्यूशन भी मिलेंगे इस इस पीरियड में आपको, और आप कहीं ना कहीं उन चैलेंजेस में से खुद को भी बाहर निकालोगे। अगर आप खुद को किसी वजह से रोके हुए थे वहाँ पर, आ, लोग क्या कहेंगे, आप किसी कोई डिफरेंट पाथ अपनाओगे, कुछ डिफरेंट करोगे जो लोगों को पसंद नहीं, घर वालों को पसंद नहीं, ठीक है, तो या बहुत कोई किसी तरह के बड़े बड़े बिलीफ सिस्टम हो सकते हैं, ठीक है। सपोज़ आप डांस करना चाहते हो, आप वीडियोस बनाना चाहते हो, तो आप कहोगे कि अरे इस एज में कैसे करें ये काम, घर वाले वो नहीं सपोर्ट करेंगे। तो इस तरह के काफ़ी सारे बिलीफ सिस्टम जो हैं, और जहाँ पर आप लोगों की जजमेंट के ऊपर डिसाइड करते थे, खुद के लिए डिसीज़न लेते थे, वहाँ पर आप इस चीज़ को लेट कर रहे हो, रिलीज़ कर रहे हो, आप अपने अपने आप को लिमिट नहीं कर रहे हो यहाँ पर। तो ये भी खुशखबरी होगी, क्योंकि लिमिट करने से हम लोग जो हैं, हमारी बहुत सारी खुशियाँ, हमारे बहुत सारे ड्रीम्स जो हैं वो हम लोग अचीव नहीं कर पाते हैं, और जब सपने टूटते हैं तो वो सबसे ज़्यादा दुख वाला हिस्सा होता है। तो यहाँ पर आप इस चीज़ को भी रिलीज़ करोगे कि जो कोई कह रहा है कुछ कहने दो, ठीक है, मुझे जो करना है मुझे वो करना है, ठीक है, मेरा ये सपना है तो मुझे वो पूरा करना है। तो मैंने एक एग्जाम्पल दिया आपको, तो ये कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा ये जो आपने जकड़ा हुआ था कि लोग क्या कहेंगे, ऐसे होगा तो ऐसे क्या होगा, उसको आप रिलीज़ कर रहे हो, और उस वजह से आपका हार्ट चक्रा भी ओपन होगा और आप खुद रिलीफ सबसे पहले, क्योंकि दूसरों के लिए नहीं ये वो है, ये खुद के लिए वो आ, बहुत ज़्यादा घुट घुट कर जीने वाली वो सिचुएशन थी आपके लिए, लोगों के लिए नहीं, ठीक है। तो वो कहीं ना कहीं आप let go कर रहे हो, रिलीज़ कर रहे हो काफ़ी सारे बिलीफ सिस्टम को। तो ये आप जो अपने आप को ही छुट्टी दोगे, फ्रीडम <laughs> दोगे आप, उससे आप आपको बेहद खुशी मिलने वाली है।
आपको बहुत सारे लोग इमोशनल सपोर्ट करने वाले हैं, पता नहीं ये कौन सी सिचुएशन हो सकती है, कोई ख़ास सिचुएशन हो सकती है ऐसे, ठीक है। तो अगेन जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, जितनी भी यहाँ पर मैं uh, ये सिचुएशंस बात कर रही हूँ तो हो सकता है कि कुछ रेजोनेट करें आपके साथ, तो वो ही आपको रखनी है जो आपके साथ रेजोनेट करती हैं, ठीक है। और देख लेते हैं यहाँ पर और क्या चल रहा है। यहाँ पर आप अपने आप के साथ तो जस्टिस होते देखेंगे ही आने वाले समय में, ठीक है। आ, कि धीरे धीरे ईश्वर जो है आपको जस्टिस देनी शुरू कर दी। जैसे मैंने बोला था कि आपने बहुत सारा काम किया, इन्वेस्ट किया, मेहनत की और आपको उसका फल मिलना शुरू होगा। तो इस तरह की जस्टिस जो है आ, अपने लाइफ के डिफरेंट एरियाज़ में आप देखोगे। इवन आपकी एनर्जी का बैलेंस होना, इवन आपको प्रोटेक्शन मिलनी, इवन आप किसी तरह की ब्लॉकेजेस से बाहर निकलना, ये भी सारी जस्टिस के ही हिस्से हैं, राइट। तो जो जिस भी तरह की आपको जस्टिस मिल रही है, ठीक है, तो आप देखोगे कि जिस तरह से आपके लिए पॉजिटिव जस्टिस आ रही है, क्योंकि आपने हमेशा आपकी इंटेंशंस अच्छी रही हैं, पॉजिटिव रही हैं, आपने सिर्फ अच्छा किया है, ठीक है, और उसी तरह से दूसरों लोगों ने जिन्होंने गलत किया है, ठीक है, उनकी तरफ भी जस्टिस आते आप देखोगे। देख लेते हैं यहाँ पर कोई लास्ट खुशखबरी आने के लिए है, वो लास्ट कौन सी खुशखबरी है ये देख लेते हैं हम लोग। तो मुझे मैसेज मिल रहा है एक और, <laughs> तो देख लेते हैं और कौन सी खुशखबरी है। यहाँ पर किसी तरह की खुशखबरी जो आप कुछ सीखना चाहते थे, ठीक है, आपको सही मौका नहीं मिल रहा था, सही टाइम नहीं मिल, या आपके पास समय नहीं आपको मिल रहा था। हो सकता है कि आप कुछ वर्कशॉप्स करना चाहते थे या आगे कोई कोई कोर्स करना चाहते थे या स्टडी से रिलेटेड, एजुकेशन से भी रिलेटेड हो सकता है ये आपकी, ठीक है। तो अपग्रेड करना चाहते थे अपने आप को, ये किसी भी तरह के स्किल सीखना चाहते थे, ठीक है, तो वहाँ पर वहाँ पर आप ये अच्छे से कर पाओगे। तो ये इस चीज़ की भी आपको खुशी रहेगी कि आप अच्छे से सीख रहे हो, अच्छे से पार्टिसिपेट कर रहे हो, अच्छे से समय दे रहे हो, अपने पैशन को फॉलो कर रहे हो। ये पैशन किसी भी तरह का हो सकता है, पर मुझे यहाँ पर सीखने से रिलेटेड लगा और कहीं यहाँ पर मुझे टीचर से भी रिलेटेड है। तो कुछ टीचर्स, एज ए टीचर आप टीचर बनना चाहते हो या एज ए टीचर आप कुछ सिखाना चाहते थे तो वो भी अवेलेबल होगा आपके लिए। तो ये भी आपके लिए खुशखबरी रहेगी कि कुछ आप um, सिखाना चाह रहे थे, कुछ लेकर आना चाह रहे थे, कुछ यूनिक वर्कशॉप्स या कोर्सेज हो सकते हैं जो आप अपने स्टूडेंट को टीच करना चाह रहे थे। और शायद आपके पास समय नहीं था, मैनेज नहीं कर पा रहे थे खुद की स्टडीज़ को या स्टूडेंट्स के लिए। तो ये ये भी एक खुशखबरी होगी कि कहीं ना कहीं आप मैनेज कर पाओगे इस चीज़ के लिए तो ये आपके लिए खुशखबरी आ रही है, ठीक है ना? तो ये लास्ट खुशखबरी थी आपके लिए। और यहाँ पर हम लोग गाइडेंस देख लेते हैं राइट नाउ के लिए। गाइडेंस क्या है आपके लिए? तो गाइडेंस देख लेते हैं अब आपके लिए। पहले गाइडेंस ये है कि इंजॉय कीजिए। ये जो पॉजिटिव मूवमेंट्स और ये खुशखबरियाँ आपको मिल रही हैं, ये एनर्जीज़ आप देख पा रहे हो या बहुत ज़्यादा हाई वाइब्रेशन या पॉजिटिविटी को फील कर रहे हो, इसको इंजॉय कीजिए, ठीक है। स्टे ब्लेस्ड और ग्रेटिट्यूड पे कीजिए इसके लिए, ठीक है। जानबूझकर कारपेट के नीचे चीज़ें मत देखिए, <laughs> ढूंढिए कि और कई बार होता है ना कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, बहुत ज़्यादा खुश हैं तो ढूँढने लग जाते हैं कि सब कुछ ठीक तो है ना। <laughs> तो जानबूझ के ढूंढिए मत मुश्किलों को अपनी लाइफ में, ठीक है। इंजॉय कीजिए, आपने हार्ड वर्क किया है, बड़ी मुश्किल से बैलेंस में आ रही है लाइफ, तो उसको इंजॉय कीजिए, ठीक है। और देख लेते हैं यहाँ पर और क्या है आपके लिए गाइडेंस। गाइडेंस क्या है आपके लिए और यहाँ पर। यहाँ पर आपकी ग्रोथ को देखकर जो लोग खुश नहीं हैं, सबके लिए नहीं होगा ये मैसेज, ठीक है। वो किसी न किसी जाल में आपको फंसाने की कोशिश कर सकते हैं, तो आपको ऑब्जर्व करना है, ध्यान देना है, ठीक है, और नो बोलना है, ठीक है, तो जहाँ पर भी आपको ज़रूरत पड़े। और देख लेते हैं फाइनल गाइडेंस क्या है यहाँ पर राइट नाउ के लिए। फाइनल गाइडेंस क्या है आपके लिए। हमेशा अपने ट्रुथ को चूज़ कीजिए, चाहे आपको ये लगे कि ट्रुथ चूज़ करके अभी भी हो सकता है कि आपको हार मिले या आपके जस्ट जस्टिस ना हो, आ, कुछ भी इस तरह की टेम्पटेशंस आपको हो सकती हैं, ठीक है। नहीं ऐसे नहीं ऐसे कर लेते हैं इस बार, ऐसे नहीं ऐसे बोल देते हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसे हो सकती हैं आपके लिए, टेम्पटेशंस हो सकती हैं, कोई टेस्टिंग हो सकती है, लेकिन यहाँ पर आपको अपनी ट्रुथ के साथ सिंपल सिंपल है, ठीक है। आपको फिर ज़्यादा you know सोचना भी नहीं पड़ता। जब आप सीधा वही करते हो जो सच है, ठीक है, और अपनी अथेंटिक सेल्फ में रहते हो, ज़्यादा सोचते नहीं हो, ज़्यादा दिमाग नहीं चलाकर घुमाते हो कि क्या क्या हो रहा है, बस सिंपल जो है जैसे हो वैसे ही, ठीक है, स्ट्रेट जो करते हो आप करते आए हो हमेशा, वैसा ही आपको ऑथेंटिकली करना है, ठीक है। बाकी ईश्वर देख लेंगे जो भी हो रहा है। ये थी आज की reading and thank you thank you thank you so much for watching. Please like कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए। और पर्सनल रीडिंग के लिए अपॉइंटमेंट बुक करवाना मत भूलिए, आपको मेरी टीम के नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जैसे आप हमेशा ही बताते हो, बताना मत भूलिए कि ये रीडिंग आपको कैसी लगी है। Thank you thank you thank you so much for watching and bye for now.